Hello friends, welcome to Perpetual's kitchen. आज हम बना रहे हैं फूल गोभी और ग्रीन पीस की सब्जी। तो इसके इंग्रेडिएंट्स है ये 500 ग्राम फूल गोभी है,
One small bowl of green peas, 4 tablespoon of yogurt, half teaspoon kasuri methi,
10-12 लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक उसे चॉप करके रखा है रफली, 10-12 बादाम है, दो स्लिट किया हुआ हरी मिर्च है, तीन मीडियम साइज के टोमेटोज है उसे काट के रखे, दो मीडियम साइज के प्याज है उसे भी रफली काट के रखा है, ऑयल और स्वाद अनुसार नमक, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून जीरा, दो तेज पत्ते, चार पाँच काली मिर्च और तीन इलायची।
और कोरिएंडर लीव्स।
सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, पानी गरम करने रखेंगे। अब हम इसका ढक्कन खोलेंगे, इसमें वन टीस्पून नमक डालेंगे, फूल गोभी डालेंगे, अब ढक्कन लगाएँगे, पाँच मिनट तक पकने देंगे। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन को खोल देंगे।
और फ्लोरेट्स को सेपरेट बाउल में निकालेंगे।
अब हम उसी पानी में मटर डालेंगे। अब ढक्कन लगा के इसे पकाएँगे। इसे हमने पाँच मिनट तक पकाया है। अब ढक्कन खोलेंगे, गैस बंद करेंगे, ग्रीन पीस को निकालेंगे। अब गैस पे दूसरी कढ़ाई चढ़ाएँगे। अब कढ़ाई में चार टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। अब तेल में फूल गोभी डालेंगे, इसे फ्राई करना है अभी। अब हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इसे निकालेंगे।
अब हम उसी तेल में लहसुन डालेंगे,
अदरक डालेंगे, प्याज डालेंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है,
सिर्फ प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक पकाना है।
बादाम डालेंगे, इसे अच्छे से पकाएँगे इसमें। अब हम टमाटर डालेंगे, दो मिनट तक पकाएँगे ढक्कन लगा के। दो मिनट हो चुका है, हम गैस बंद करेंगे, ढक्कन खोलेंगे।
ये देखिए टमाटर कैसे पक्के गल चुके हैं। अब हम इसे ठंडा करने रखेंगे।
और ठंडा होने के बाद हम इसे ब्लेंड करेंगे। अब हम दही में लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब ये देखिए इसका पेस्ट बन गया। अब ये ठंडा हो गया है, अब हम इसे निकालेंगे और ब्लेंड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और ब्लेंड करेंगे। ये देखिए हमने अच्छे से फाइन पेस्ट बना लिया है। ये देखिए एकदम फाइन पेस्ट है। अब हम उसी कढ़ाई में ये मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। ये दो टेबल स्पून है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हाफ़ टी स्पून जीरा डालेंगे, दो तेज पत्ता डालेंगे, तीन इलायची और पाँच छः काली मिर्च है। उससे अच्छी तरह से सौते करेंगे। अब हम ये दही का पेस्ट डालेंगे, इसे अच्छी तरह से चलाएँगे। अब हमने पेस्ट बनाया था वो डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे, अच्छे से चलाएँगे। हम मसाले को अच्छी तरह से भुनेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। अब हम मटर डालेंगे। अब हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब ग्राइंड किया हुआ जार में पानी डाल के वही पानी हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से हम चलाएँगे। अब हम इसे ढक्कन लगा के दो तीन मिनट तक पकाएँगे। हम ढक्कन खोलेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें फूल गोभी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ये वन कप पानी डाला है, इसमें ऐड करेंगे। चार पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम ढक्कन खोलेंगे, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, अच्छे से मिक्स करेंगे और तीन चार मिनट ढककर पकाएँगे। अब हम ढक्कन खोलेंगे, गरम मसाला डालेंगे, कसूरी मेथी डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे। ये हरे मिर्च डालेंगे, मिक्स करेंगे। अब गोभी मटर की सब्जी रेडी है, अब हम सर्व करेंगे।